क्या पाकिस्तान में अंजु को है खत्रा? अंजु की सुरक्षा में क्यों तैनात हुई पुलिस? सुरक्षा पर क्या बोले पुलिस अधिकारी? अब भी तेक कई दिनों सी पाकिस्तान से अपने प्यार को पाने के लिए भारत पहुंची सीमा हैदर की कहानी सुन और देख रहे होंगे इन सब के बीच अब एक और कहानी सामने आई है जिसकी खूब चर्चा हो रही है कहानी तो बिलकुल सचिन और सीमा के जो ऐसी ही है लेकिन इसकी डेस्टिनेशन चैंज हो गई है जिहां इस बार भी एक प्रैमी का अपने प्रैमी से मिलने के लिए सरहदे लांग कर दूसरे देश जा पहुँची है और उस प्रैमी का का नाम है अंजू भारत के राजुस्थान के बिभारी की रहने वाली अंजू अपने दो बच्चों और पती को छोड़कर अपने प्रैमी नसरुल्ला के पास भारत से पाकिस्तान जा पहुँची है पहले अंजू ने इसलाम धर्म अपना लिया और फिर नसरुल्ला से शादी रचाई अब अंजू का नाम बदल कर फातिमा रख लिया गया है अब इस मामले में अपर दीर जिला पुलिस अदिकारी मुस्ताक खान ने प्रैस कॉन्फरेंस कर तमाम जानकारी दी मुस्ताक एह पाकिस्तान आई इस महिला के पास तीन महीने का बिजिट पीजा है अंजू तीन साल से फेस्बुक पर अपर दीर निवासी नसरुल्ला के साथ रिलेशन्शिप में थी महिला को फुलिस सुरक्षा मुहिया कराई गई है भारत्य महिला की उमर 35 साल है जबकि नसरुल्ला की उमर 39 साल है वह खुद ये बात कबूल चुकी है कि वह नसरुल्ला से प्यार करती है वहीं डीर जिले के एसपी के मुताबिक 21 अगस्त को अंजू पाकिस्तान से बापस चली जाएगी महिला की सुरक्षा में पुलिस तैनात की गई है अंजू ने भी पाकिस्तान से अपना वीडियो जारी करते हुए कहा कि वह जल्द ही भारत बापस लोटेंगी साती उसने ये भी कहा था कि उसके घरवाले और जानने वालों को परिश्वान ना किया जाए इतना ही नहीं कुछ खबरें ऐसी भी आई थी जिसमें उसने ये दावा भी किया था कि वह इसलाम धरम न अंजू वैद्यभीजा के साथ पाकिस्तान के खैवर पक्तूनवा सुबह के कवाईली जिले उपरी दीर में अपने प्रेमी नसुरुल्ला से मिलने गई थी रिपोर्ट्स में ये दावा किया जो रहा है कि नसुरुल्ला के साथ उसका निकाह अपचारिक रूप से डिस्ट के करेब बैठे हैं अंजू की जान पैचान पाकिस्तान के नसुरुल्ला से चार साल पहले फेस्बुक के जरिये हुई थी इस खबर में फिलहाल इतना ही ताजा अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया हिंदी के साथ